नमस्कार, मैं रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए सिर्फ गेहूँ आटे से बनी दो साहित्य वाली नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जो आपने पहले इस तरह से कभी नहीं बनाई होगी। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका बैटर बनाना है। तो उसके लिए हमें एक बाउल लेना है और इसमें हमें एक कप गेहूँ का आटा डालना है। तो आप यहाँ गेहूँ आटे की जगह मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें एक चम्मच बारीक सूजी डालनी है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है और इस आटे में थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और इसका पतला सा बैटर बना लेना है। तो इस आटे को अच्छी तरह से हमें फेंट लेना है। तो अभी यहाँ ये बैटर बनके तैयार हो चुका है। तो हमें इस प्रमाण में इसका बैटर बनाना है। फिर अभी हमें इस बैटर को पाँच मिनट तक के लिए ऐसे ही भीगने के लिए रख देना है। तो अभी यहाँ पाँच मिनट हो चुके हैं और ये बैटर अभी अच्छी तरह से भीग चुका है। फिर अभी हमें इस रेसिपी को फ्राई करना है। तो उसके लिए मैंने गैस पे तेल रख दिया है। फिर हमें एक छोटी सी प्लेट लेनी है और तेल गर्म होने के बाद ये प्लेट हमें इस तेल में डिप करनी है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ फ्राई करने का चमचा लिया है। तो आप यहाँ दूसरा कौन सा भी चमचा ले सकते हो। फिर उसके बाद अभी हमें इसके ऊपर एक प्लेट रखनी है और इसके ऊपर एक गेहूँ आटे का बैटर डालना है। फिर गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर हमें काले तिल डालने हैं, तो ये ऑप्शनल है। फिर उसके बाद अभी हमें धीरे से इस प्लेट को इस तेल में डालना है और अभी हमें इस रेसिपी को फ्राई करना है। तो इस तरह से आप इस गेहूँ आटे से इस अलग तरीके की पूरियाँ बना सकते हो और किसी भी सब्जी या ग्रेवी के साथ नाश्ते में और खाने में बना के गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई अलग तरीके की टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.